नमस्कार, स्वागत करता हूँ एक और फ्रेश वीडियो में। रफ्तार के आज की वीडियो में हम बात करेंगे रोड सेफ्टी को लेके। रोड सेफ्टी में कौन से ऐसे पॉइंट है जो कि गवर्नमेंट को मैंडेटरी कर देना चाहिए। तो सबसे पहला तो मैं आपको बता दूँ, मैं ये सोचता हूँ कि गवर्नमेंट को डैश कैम मैंडेटरी कर देना चाहिए। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये एक सबसे बड़ा स्टेप है। अगर गवर्नमेंट ने ये कर दिया तो आप मान के चलिए कि द बेस्ट थिंग रहेगा। क्यों? क्योंकि यार सभी लोग आज के डेट में कार रखना चाहता है, चाहे वो मिडिल क्लास हो, चाहे वो अपर मिडिल क्लास हो, चाहे वो लोअर मिडिल क्लास हो, वो भी सोचता है कि यार कहीं ना कहीं आगे चल के मैं एक गाड़ी तो रखूँ। और कहीं ना कहीं जो डैश कैम है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हाल ही के दिनों में मैंने भी कई वीडियो शेयर किए हैं, कई वीडियो में बताया है जहाँ पर आपको पता है कि बहुत सारे केसेस होते हैं, कोई आपके गाड़ी के आगे अचानक से आ जाता है और आप कुछ करते भी नहीं है तो ऐसा लगता है कि यार आपने उसको ठोक दिया है, तो लोकल जो वहाँ के लोग होते हैं वो आप लोगों से पैसे की डिमांड या टॉर्चर करते हैं। ऐसे कई केसेस हुए हैं, मैंने खुद शेयर किया है। तो कहीं ना कहीं इस सब को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। और ज़्यादा महंगा नहीं है, अगर आप फ्रंट एंड रियर अगर हम डैश कैम की बात करें तो वो कॉस्ट करेगा समवेयर अराउंड एट टू नाइन थाउजेंड अगर अच्छे कंपनी का यहाँ पर कार कंपनियाँ लगा के देंगे अपनी गाड़ियों में तो आठ दस हज़ार रुपये अगर आपकी गाड़ी महंगी हो जाए तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्टेप रहेगा। तो डैश कैम मैं मानता हूँ मैंडेटरी हो जाना चाहिए। बाकी मैं आपको बता दूँ, फ्रंट सीट में तो सीट बेल्ट लगाएं प्रॉपर तरीके से, साथ में रेयर बैठने वाले यानी पीछे बैठने वाले लोग भी गाड़ी में सीट बेल्ट लगाएं। और कंपनी को इसके ऊपर भी ज़्यादा नहीं पाँच सौ का तो चालान रखना चाहिए कि कहीं ना कहीं अगर हादसा होता है तो यार पीछे बैठने वाले को भी काफ़ी चोटें लग सकती हैं, तो इसलिए उन्हें भी यहाँ पर सीट बेल्ट लगाने मैंडेटरी कर देना चाहिए। और गाड़ियों से क्या मेरा यहाँ पे अनुरोध रहेगा, यानी कार कंपनियों से मैं चाहूँगा कि वो ऐसा सिस्टम लगा के दे, अगर पीछे कोई बैठा है तो गाड़ी में जो सीट बेल्ट वार्निंग अलार्म है वो बजता रहे, इवन रेयर सीट में। कई कंपनियां ऐसा कर भी रही है जो कि बहुत बढ़िया है, पर मैं चाहूँगा सब कंपनियां करें। तो डैश कैम बोल दिया मैंने, रेयर सीट वाला भी मैंने आपको बता दिया, सीट बेल्ट वार्निंग। बाकी मैं थर्ड यही चाहूँगा ना, ट्रैफिक रूल्स को लेके काफ़ी ज़्यादा सख्ती से पालन किया जाए। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में उस हिसाब से ट्रैफिक रूल फॉलो नहीं करते हैं कोई भी, तो मैं चाहूँगा यहाँ पर इंडिया में काफ़ी सख्ती से रूल फॉलो किए जाएँ। और ये आप और मैं नहीं, ये अगर हम लोग सोचेंगे तभी हो पाएगा। यानी कि कोई इंडिविजुअल करे ऐसा नहीं कि यार वो गलती करे चलो मैं भी कर देता हूँ, नहीं, सबको करना पड़ेगा यहाँ पे, तभी ये जाके एक बड़ा यहाँ पे चीज़ बन पाएगी और सब लोग फॉलो करेंगे ट्रैफिक रूल का। और मॉडिफिकेशन को लेके भी मैं आपको बता दूँ कि थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन चलता है, बट ऐसा नहीं कि आप गाड़ियों में एकदम हाई एंड मॉडिफिकेशन करा के चलें, क्योंकि वो भी Road Safety के लिहाज से सही नहीं है। तो ये मेरा एक प्रॉपर एजेंडा है और मैं ये चाहता हूँ कि India में इसको फॉलो किया जाए। नितिन गडकरी जी हैं हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, तो कहीं ना कहीं जाके मैं उनसे अनुरोध करना चाहूँगा कि वो एक स्टेप लें ताकि इसके ऊपर सख्ती से फॉलो किया जाए और एक बेहतर आउटपुट यहाँ पे निकल के आए और एक Road Safety के और India का नाम और ऊंचा हो। बाकी आप क्या सोचते हो, आप क्या इनपुट देना चाहते हो, कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। बाकी video अच्छी लगी video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।